हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका हमारे यूट्यूब चैनल पर, जहां आज हम durkheim के आत्महत्या के सिद्धांत पर चर्चा करेंगे। durkheim ने अपनी पुस्तक द सुसाइड में आत्महत्या के सिद्धांत का समाजशास्त्रीय विश्लेषण प्रस्तुत किया है। उन्होंने विभिन्न आंकड़ों को एकत्र किया है और उसी के आधार पर आत्महत्या को एक सामाजिक घटना या तथ्य के रूप में प्रमाणित करने का प्रयास किया है। durkheim ने आत्महत्या को मृत्यु की उन समस्त घटनाओं के रूप में परिभाषित किया है जिसमें स्वयं मरने वाले की सकारात्मक या नकारात्मक क्रिया का प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष परिणाम मृत्यु होती है और इस परिणाम के बारे में स्वयं मरने वाला भी जानता है। तो इस प्रकार से आत्महत्या में व्यक्ति यह निश्चित कर लेता है कि उसे अपना जीवन त्यागना है। अतः वैज्ञानिक दृष्टिकोण से आत्महत्या उसे कहेंगे जिसमें व्यक्ति के द्वारा जीवन के त्याग करने की इच्छा निहित हो। इस प्रकार आत्महत्या अपनी इच्छा द्वारा जीवन त्यागने वाली क्रिया का नाम है। durkheim से पहले आत्महत्या के प्रचलित सभी सिद्धांतों के अनुसार निराशा, गरीबी, प्रेम में असफलता आदि आत्महत्या के प्रमुख कारण स्वीकार किए गए थे। लेकिन durkheim ने अपने से पूर्ववर्ती आत्महत्या के सभी सिद्धांतों को खारिज कर दिया। durkheim के अनुसार ये व्यक्तिगत कारण हो सकते हैं। इसके अतिरिक्त समाज या समूह व्यक्ति पर एक अस्वस्थ दबाव डालता है, जिसके कारण व्यक्ति के मन में आत्महत्या के अनुकूल विचार उत्पन्न होते हैं। अस्वस्थ दबाव क्या है? तो इसके अंतर्गत व्यक्ति यह महसूस करता है कि उसका कोई नहीं है, वह स्वयं को समाज से कटा हुआ महसूस करने लगता है और यही दबाव व्यक्ति को आत्महत्या के लिए प्रेरित करता है। आत्महत्या संबंधी अपने विश्लेषण में durkheim ने कुछ निष्कर्ष प्रस्तुत किए हैं, जैसे आत्महत्या की दर लगभग हर वर्ष समान रहती है। सर्दियों की अपेक्षा गर्मियों में आत्महत्याएं अधिक होती हैं। स्त्रियों की अपेक्षा पुरुष अधिक आत्महत्या करते हैं। अधिक उम्र के लोगों में आत्महत्या की दर सर्वाधिक है। शहरी जीवन में आत्महत्या की दर उच्च है। कैथोलिक धर्म मानने वालों की अपेक्षा प्रोटेस्टेंट धर्म के अनुयायी अधिक आत्महत्या करते हैं। अविवाहित, विधुर तथा विधवाएं एवं विवाह विच्छेदितों में आत्महत्या की दर उच्च है।
Durkheim ने अपने विश्लेषण के पश्चात आत्महत्या को तीन श्रेणियों में विभाजित किया है। पहला, अहमवादी आत्महत्या। तो जब व्यक्ति एवं समूह का संबंध अत्यंत कमजोर, अव्यवस्थित और अपर्याप्त होता है तो ऐसी स्थिति में व्यक्ति स्वयं को समाज या समूह से पृथक महसूस करता है। उसे यह लगने लगता है कि समाज में उसका अपना कोई नहीं है और धीरे-धीरे वह एकाकी जीवन जीने लगता है। उसे समाज में स्वयं का कोई महत्व दिखाई नहीं देता है और इस परिस्थिति में उसके अहम को ठेस पहुंचती है और इसी से उद्वेलित होकर व्यक्ति आत्महत्या कर लेता है। वर्तमान समय में इस प्रकार की आत्महत्या अधिक देखने को मिलती है। दूसरा है परार्थवादी आत्महत्या। यह अहमवादी आत्महत्या के विपरीत है। इसमें व्यक्ति सामाजिक हितों या अपेक्षाओं के लिए आत्महत्या करता है। दुर्खीम के अनुसार ये ऐसे समाजों में पाई जाती हैं जहां सामूहिक एकता या सामाजिक एकता की भावना अधिक मजबूत होती है। व्यक्ति का महत्व समाज या समूह के समक्ष कुछ नहीं होता है या कम होता है। उदाहरण के लिए सती प्रथा या जौहर प्रथाएं और क्रांतिकारियों का बलिदान। तीसरा प्रकार है अस्वाभाविक आत्महत्या। जब व्यक्ति के जीवन में कुछ आकस्मिक या अस्वाभाविक परिवर्तन आते हैं तब व्यक्ति के सम्मुख नई परिस्थितियां उत्पन्न हो जाती हैं और व्यक्ति को इन परिस्थितियों से अनुकूलन करना पड़ता है। यदि वह ऐसा करने में असमर्थ रहता है तब वह मानसिक रूप से अशांत हो जाता है और तनाव महसूस करने लगता है। इसी तनाव से मुक्ति हेतु वह आत्महत्या कर लेता है। उदाहरण के लिए दिवालिया होने की स्थिति में व्यक्ति द्वारा की गई आत्महत्या अस्वाभाविक आत्महत्या है।
दुर्खीम ने अपने विश्लेषण के पश्चात आत्महत्या को कम करने एवं रोकने के उपाय सुझाए हैं। जैसे दुर्खीम मानते हैं कि आत्महत्या करने वाले व्यक्ति को नैतिक दंड दिया जाना चाहिए। उदाहरण के लिए उसे अंतिम संस्कार के सम्मान से वंचित किया जाना चाहिए। वहीं दूसरी तरफ सामाजिक समूहों की पुनर्स्थापना के द्वारा भी आत्महत्या को रोका जा सकता है। ऐसा करके व्यक्ति एवं समूह के संबंध को सहज बनाया जा सकता है, जिससे व्यक्ति एक बार फिर अपने आप को समाज या समूह से जोड़ सकेगा। वहीं दूसरी तरफ स्त्री पुरुष के मध्य मनोवैज्ञानिक असमानता को कम करके भी आत्महत्या को कम किया जा सकता है। और जिन परिस्थितियों के कारण आत्महत्याओं की प्रवृत्ति में वृद्धि हुई है, उनका उपचार किया जाना भी आवश्यक है।
हालांकि कुछ समाजशास्त्री Durkheim के इस सिद्धांत की भी आलोचना प्रस्तुत करते हैं। आटकिंसन मानते हैं कि जिन आंकड़ों के आधार पर आत्महत्या का सामाजिक तथ्य के रूप में विश्लेषण किया गया है वह उचित नहीं है, क्योंकि आत्महत्या के सांख्यिकीय आंकड़ों को एकत्र करने की विधि विश्वसनीय नहीं है। वहीं डगलस मानते हैं कि Durkheim ने मानव के जैविकीय एवं वैयक्तिक प्रेरणाओं की इतनी अधिक उपेक्षा की है कि उनकी विवेचना संदेहास्पद हो गई है। बावजूद इसके Durkheim का यह सिद्धांत समाजशास्त्रीय पद्धति में अपना एक अलग महत्व रखता है। वर्मा के अनुसार Durkheim का यह ग्रंथ न केवल आत्महत्या की विवेचना करता है अपितु समाजशास्त्र की अनेक समस्याओं पर भी प्रकाश डालता है। धन्यवाद। आज के लिए इतना ही। मिलते हैं अपने अगले वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद।